नियमबद्धता और कर्तव्य-परायणता बड़प्पन का आधार। मैसूर के दीवान की हैसियत से वे राज्य का दौरा कर रहे थे। एक गांव में वे अकस्मात बीमार पड़ गए। ऐसा तेज ज्वर चढ़ा कि दो दिन तक चारपाई से उठ ना सके। गांव के डॉक्टर को बीमारी का पता चला तो भागा भागा आया और उनकी देखभाल की। उसके अथक परिश्रम से वे अच्छे हो गए। डॉक्टर चलने लगे तो उन्होंने पच्चीस रुपए का एक चेक उनकी फीस के बतौर हाथ में थमा दिया। डॉक्टर हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और कहने लगा, साहब, ये तो मेरा सौभाग्य था कि आपकी सेवा करने का मुझे अवसर मिला, मुझे कोई फीस नहीं चाहिए। चेक हाथ में थमाते हुए उन्होंने कहा, हर बड़े आदमी की कृपा छोटों के लिए दंड होती है। आप ऐसे अवसरों पर फीस इसलिए ले लिया कीजिए ताकि गरीबों की बिना फीस की सेवा कर सकें। ऐसा न किया कीजिए कि दवाएं किसी और पर खर्च कर पैसे किसी और से वसूल करें। ये थी उनकी महानता। जहां बड़े लोग अपनी सेवा मुफ्त कराने, अनुचित और अत्यधिक सम्मान पाने में बड़प्पन मानते हैं, वहां उन्होंने परिश्रम, नियमितता और कर्तव्य पालन में ही गौरव अनुभव किया। यदि ये कहा जाए कि अपने इन्हीं गुणों से उन्होंने एक साधारण व्यक्ति से उठकर देश के सर्वाधिक ख्यातिलब्ध इंजीनियर का पद पाया तो कोई अतिशयोक्ति न होगी। वे नियम पालन में डॉक्टर के सामने क्या, बड़े-बड़े व्यक्ति के सामने भी उतने ही तटस्थ रहे। कभी लचीलापन व्यक्त नहीं किया। उन्हें भारत रत्न की उपाधि दी गई। अलंकरण समारोह में उपाधि ग्रहण करने के लिए वे दिल्ली आए। नियम है कि जिन्हें भारत रत्न की उपाधि से विभूषित किया जाता है वे राष्ट्रपति के अतिथि होते हैं और राष्ट्रपति भवन में ही निवास करते हैं। उन्हें भी वहीं ठहराया गया। राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद प्रतिदिन उनसे मिलते थे और उनके सानिध्य में हर्ष अनुभव करते थे। एक दिन जब राष्ट्रपति उनसे मिलने गए तो उन्होंने देखा कि वे अपना सामान बांध रहे हैं और जाने की तैयारी कर रहे हैं। उन्होंने आते ही पूछा, ये आप क्या कर रहे हैं? अभी तो आपका ठहरने का कार्यक्रम है। हाँ है तो, पर अब कहीं दूसरी जगह ठहरना पड़ेगा। यहाँ का ये नियम है कि कोई व्यक्ति तीन दिन से अधिक नहीं ठहर सकता। राष्ट्रपति बोले, आप तो अभी यहीं रुकिए। तो उन्होंने कहा, नियम के सामने छोटे बड़े सब एक हैं। मैं आपका स्नेह पात्र हूँ, इस कारण नियम का उल्लंघन करूं तो सामान्य लोग दुखी ना होंगे क्या? और यह कहकर उन्होंने अपना सामान उठवाया, बाबूजी को प्रणाम किया और वहां से चले आए। शेष दिन दूसरी जगह ठहरे, पर राष्ट्रपति के बहुत कहने पर भी वहां नहीं रुके।
नियम पालन से मनुष्य बड़ा बने, केवल पद और प्रतिष्ठा पा लेना ही बड़प्पन का चिन्ह नहीं है। सूर्य चंद्रमा तक जब सनातन नियमों की अवहेलना नहीं करते हुए पूज्य और प्रतिष्ठित हैं, तो समुचित कर्तव्य और नियमों के पालन से मनुष्य का मूल्य कैसे घट सकता है, भले ही काम कितना ही छोटा क्यों न हो। वे थे देश के महान इंजीनियर मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया, जिनकी प्रतिष्ठा और प्रशंसा भारतवर्षी नहीं, इंग्लैंड और अमेरिका तक में होती थी। पद के लिए नहीं, वरन कार्यकुशलता, नियम पालन, अनुशासन और योग्यता जैसे गुणों के लिए। उद्धृत संस्मरण Pt Shriram Sharma Acharya, पुस्तक संस्मरण जो भुलाए न जा सकेंगे।
हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।